हेलो एंड वेलकम टू उन्नती कमपेटिशन क्लासिस बच्चो आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे लुसेंट बुक के बारे में ये इसका होगा वीडियो का पार्ट थ्री अगर आपने इसके पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखे हैं तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप लुसेंट वीडियो की प्ले लिस्ट में जाएं और वहाँ पे वो दोनों पार्ट जरूर देखें देखें इस बुक में जो भी मैं बात आपसे करूंगा आज केवल वही फैक्ट आपको बताऊंगा जो आपके एक्जाम के point of view से काफी important होंगे ये लुसेंट बुक की actually summary है summary सुनकर के आप please कहीं भागेगा नहीं कहीं जाएगा नहीं या summary में ठीक है cut of cut बताएंगे ऐसा नहीं है मैं को cut to cut नहीं मैं आपको पूरी बुक आपके सामने present करूंगा और जो जो aspect आपके exam की द्रश्टी से बहुत जरूरी है आपको पता होनी चाहिए वो सभी point मैं आपको आज दिखाऊंगा और आपको समझाने का परियास करूंगा और दूसरी बात सबसे बड़ी बात यह है कि यह जो बुक है यह बुक अगर आप competition के त्यारी कर रहे है तो आपके हाथ में होनी चाहिए आपके बुक self में होनी चाहिए अगर किसी कारण वस आप purchase नहीं कर पा रहे हैं बुक financial काफी week है या फिर market आसपस available नहीं है तो कोई बात नहीं आप इस channel की playlist में जाये यह वहाँ पर आपको इस बुक के complete video एक एक line आपको मिल जाएंगे वह audio file है audio file आप सुन सकते हैं लेकिन यह अब बन रहा है video ठीक है चलिए सुरू करते हैं आज का अपना यह video देखिए part 3 part 3 में हम बात करेंगे वैदिक सब्वेता के बारे में देखिए वैदिक काल का विभाजन दो भागों में हुआ था पहला था आपका रिगवेदिक काल और दूसरा था उत्तर वैदिक काल ठीक है वैदिक काल को कितने भागों में डिवाइड करा गया है यह आपको याद रखना है पहला भाग क्या है पहला भाग है आपका क्या रिगवेदिक काल और दूसरा काल क्या है उत्तर वैदिक काल एक्जाम में कभी कभी आपसे यहां से questions बन जाता है कि वैदिक काल को कितने भा पांजाब एवं अफगानिस्तान सद्य हं आरे और यह पने पास में ये आप आ याट से यालो से और रेड से मैंने अमडलायन कर क्यांफ आप लिख लेघ्लिएक नोस् अब जैसे कि यहां पर बताया था कि वैदिक काल दो भागों में डिवाइड था आप लिखे पहला फस्ट रिग वैदिक काल सेकंड लिखे उत्तर वैदिक काल बस तक है उसके बाद आप आरिया सबसे पहले आये पंजाब एवम अफगानिस्तान में पंजाब और अफगानिस्तान में ये लिखेंगे उसके बाद हम बात करतें कि मैक्स मुलर ने आरियो का जो मूल निवास था उनकी जो जनम भूमी कही थी वो कही थी मध्य एसिया में इसका क्या है आरियो का मूल निवास है यहाँ पे इनका जर्म हुआ था तो यहाँ पे मूल निवास क्या था किस ने कहा था यह कहा था मैक्स ने क्या कहा था मैक्स ने यह कहा था कि आरियो का जो मूल निवास है वो है मध्य एसिया क्या है मध्य ए और हम बात करते हैं कि आरियों के परसासनिक एकाई आरोई करम में इन पांच भागों में इस प्रकार से डिवाइड करा गया है कुल ग्राम विश जन और रास्ट ठीक है इंपॉर्टेंट फैक्ट आपका क्या था अब तक आरियों की भासा संस्क्रित थी मद्धे एश्या से आये थे ये कहाता मैक्स ने और वैदिक का दो भागों में डिवाइड था आरे सबसे पहले कहां पर आकर बसे थे ये बसे थे पंजाब एवं अफगानिस्तान में आगे हम बढ़ते हैं चलिए ग्राम के मुखिया क्या कराते हैं ग्रामेडी एवं विश का परधान कराता थ ठीक है ग्राम से बना है ग्रामेडी विश से बना है विश पती आगे है राज्य अधिकारियों में प्रोहीत एवं सेनानी परमुक थे क्या थे प्रोहीत एवं सेनानी क्या थे यहां पर परमुक थे आगे हम बात करते हैं देखिए बाकी की लाइन आप वीडियो को इसमें कुछ important नहीं था, इसलिए मैंने इसको cover नहीं करा, अब बात करते हैं, उगर के बारे में, उगर क्या थे, देखिए जैसे कि आप किसी भी जगर पे रहते हैं, तो महाँ पे पुलीस होती है, पुलीस का काम क्या होता है, पुलीस का काम होता है, अपरादियों को का कारे करता था, उगर भी भाग, या फिर, आगे हम बात करते हैं कि, थोड़ा सा और नीचे बढ़ते हैं इसमें कि, दसराग युद्ध का उलेक, रिगवेत के साथवे मंडल में है, ये भी एक्जाम में कभी-कभी पूछता है, बहुत ही कभी-कभी पूछता है, तो इसल मैं इस वीडियो में केवल उतना ही कवर कर रहा हूँ, जो आपके SST exam के point of face बहुत important है, कई बार पूछा गया है, ठीक है, मैं अगेर बोल रहा हूँ कि, अगर आपने pen नहीं उठाया है, नोट बुक नहीं उठाया है, तो प्लीज, pen paper उठा लीजिए, और इस अब को note करना काफी important है, कई बार आपसे exam में पूछ लेता है कि, उपनिशेदों की कुल संख्या कितनी है, ये है 108, और बात करते हैं, महा पुराणों की संख्या कितनी है, 18, और वेदां की संख्या कितनी है, 6, आप ये तीनों नंबर, 108, 18, और 6, इन सभी numeric को अपने notes में लिखिए, फि विभाई जो साधी नहीं करती थी, marriage नहीं करती थी, उन महिलाओ को क्या कहते थे, उन महिलाओ को कहते थे, अमाजू, ये भी कई बार questions पोछा गया MTS exam में, जो मैं highlight कर रहा हूं, वो सभी आपके seizure के exam तक के लिए काफी important है, जो भी तियारी करें seizure के लिए, वो पर इस वीड पती से बनाया जाता था, और आगे हम बात करते हैं, देखे कि आरियो का जो मनरंजन के मुखे साधन थे, क्या थे, संगीत थे, रतदोड था, घुरदोड था, और धूत केड़ा थी, आगे हम बात करते हैं, कि आरियो का पिरिया पसु घोड़ा, एगम सरवाधिक पिरिया देखता कौन थे इंद्र थे आरियो द्वारा खोजी गई धातू क्या थी लोहा आरियो के तो द्वारा खोजी गई धातू क्या थी लोहा हमने इससे पिछले वीडियो में देखा था कि सिंदू के बारे में हमने बात करें थी सिंदू सब्बेता के द्वारा सबसे पहले अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो वह वीडियो भी काफी इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं आपको फोर्स कर रहा हूं वह वीडियो जुरूर देखिएगा बाकी आपकी मर्जी डाटा कम हो टाइम कम हो आपको बस पढ़ने का तो आप देख लीजिए जैसा आपको बैस लगे वैसा करिए मेरा काम आपको बताना था मैंने आपको बताया अब हम बात करते हैं कि आरे द्वारा खोजी की दिद्धा तो क्या थी लोहा थी और वैपार हे तो दूर दूर तक अमने जाने वाले वैकती वाले वैकती क्या कियांते थे उसको कहते थी पणी क्या कması Here आगे बात करते हैं हम लोग की रिल देकर ब्याज लेने वाला व्यक्ति जैसे की आपने मुस्यों की करजा लिया उस करजे के तौर पे आप मुझे एक इंटरस्ट देंगे एक ब्याज देंगे तो मैं आपसे जो ब्याज ले रहा हूँ ब्याज जो मैं आपका खा रहा हूँ ठीक है इसको हम क्या बोलते थे उस काल में उसको बोलते थे वेक नोट या बोलते थे सूद खोर आगे हम बात करते हैं मनुष्य एवं देवता के बीच मध्यस्त की भूमी का निभाने वाले देवता के रूप में अगनी की पूजा की जाती थे जब मनुष्य देवता के बीच में एक देवता होते थे उसको बोलते थे अगनी अगनी की पूजा करते थे अगर मनुष्य की क कि सभी नदियों में सरस्वती सबसे महत्पूर्ण तथा पवित्र मानी जाती है रिगवेद में कौन सी नदी को सबसे महत्पूर्ण माना जाता है या फिर किस नदी को सबसे पवित्र माना जाता है आपसे एक्जाम में ये पूछेगा तो आप याद रखेगा सरस्पती नदी और रिगवेद में गंगा और यमना का उलेक सिर्फ एक बार हुआ है देखे इस तरह के फैक्ट भी आपके एक्जाम में आते हैं अगर आपने एक्जाम दिया होगा कभी जी सीजियल का ठीक है और किस नदी का केवल एक बार ही रिगवेद में जिक्र हुआ है याफी सामिल करा गया है उस नदी को तो ये दो नदी है गंगा और यमना दोनों ही नदी के बारे में आपको पता होना चाहिए और याद होना चाहिए आगे हम बात करते हैं कि उत्तर वैदिक काल में इंद्र के इस्थान पर प्रजापती सरवाधिक पिरिया देवता हो गए थे उत्तर वैदिक काल में राजा के राज्य विशेक के समय राज सूर्य जग का अनुष्ठान किया जाता था जब भी राजा का राजविसे होता था उस टाइम पर क्या होता था राज सूरिया यग का अनुष्ठान किया जाता था ठीक है आप याद रखेगा आगे हम बात करते हैं देखिए उत्रवैदिकाल में हल को सीरा और हल के द्वारा खीची गी जो रेखा होती है अगर हल जमिन चलेगा तो एक लंबी सी एक नाली सी बन जाएगी एक रेखा खिच जाएगी एक गहरी रेखा खिच जाएगी उस रेखा को क्या कहते हैं उस रेखा को बोलते हैं सीता मैं अगेन बोलूँगा ये आपने अगर मौक टेस्ट दिया होगा तो इस तरह के कॉश्चंस आपने जरूर देखे होंगे, अब आपको लग जाएगा पता कि ये वीडियो कितना इंपॉर्टेंट है, जितनी महनत हम लोग करते हैं, मैं चाहता हूं कि उतनी महनत आप भी करें, क्योंकि महनत करोगे, आगे बढ़ोगे, अगर महनत नहीं करोगे, तो आप से आगे कोई दूसरा निकल जाएगा, यही नियम है, चलिए, बढ़ते हैं हम लोग आगे कि सक्खे दर्शन, जिसको बोलते हैं साख्य दर्शन, भारत के सभी दर्शनों में सबसे प्राचीन है, अब देखिए यहां से क्या कोशन बन सकता है, मैं देखो कोशन क्या बन सकता है, क्या बन सकता है, इसलिए बोलता हूँ आपसे कि एक skills होती है ये आपको अपने अंदर develop करनी पड़ेगी देखें आपको cut to cut अगर आपने कोई भी questions पढ़ लिया अब आपके mind में ये भी पता होना चाहिए कि वो किस तरह से questions पूछ सकता है अपने मन में एक दो बार उससे समधित questions बना के देखिए इस तरह से क्या होगा आपको उसका right answer भी याद हो जाएगा और अगर exam में वो questions कुछ गुमा फिरा के आपसे पूछ लेता है तो आप नहीं घबराएंगे आप जल से जल उसका right answer लगा करके अगले questions में बढ़ जाएंगे exam में तो इसलिए ये skills डवलप करिए अब देखिए यहाँ पूछ सा है कि भारत के सभी दरसनों में सबसे प्राची दरसन कौन सा है उसका नाम क्या है उसका नाम है साख्ये दरसन इतना ही याद रखेंगे आप आगे बात करते हैं सत्य में बजाते मुंड को अपनिशेद से लिया गया है इस अपनिशेद में यग की तुलना तूटी नाव से की गई है किस अपनिशेद में यग की तुलना तूटी नाव से करी गई है ये करी गई है मुंड को उपनिशेद में ठीक है और सत्ते में जाते कहां से लिया गया है मुंड को उपनिशेद से ये कोशन भी कई पार एक्जाम में पूछ लेता है आगे हम बात करते हैं गायत्री मंत्र गायत्री मंत्र हम बोलते तो है ओम भूर भुय स्वय तस सवितर वर लेकिन हम जो यह मंत्र बोल रहे हैं हम किस देवता को संबोधित कर रहे हैं हम किस देवता के यह मंत्र बोल रहे हैं हमको देवता का नाम पता होना चाहिए वो नाम है सब्रित नामक देवता और इसका उल्ले कहां पर है जिसका संब्ध है रिग्वेज से आगे हम बात करते है कि महा काव्य दो हैं कौन से महा भारत और पुरान महा भारत का पुराना नाम क्या है इसका नाम है जैसहीता और यह विस्वर का सबसे बड़ा यह वर्ल्ड का सबसे बड़ा क्या है महा काव्य है आगे हम बात करते हैं गोत्र की कभी भी अगर हम लोग अपने नाम के बीचे सरनेम लगाते हैं जैसे कुमार, सिंग, मलहुतरा, कपूर, पंत या फिर कोई अधर सरनेम लगाते हैं तो हम पूछते हैं कि तुम्हारा गोतर क्या है तो गोतर गोतर वगरा यह जो नामक संस्था का जरम हुआ यह हुआ था उत्तर वैदिक काल में यह कब हुआ था यह हुआ था उत्तर वैदिक काल में इसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ रिग वैदिक कालीन देवता के बारे में कि देवता का संबंद क्या था संबंद किस से था जैसे इंद्र अगनी ये सारे देवता थे, लेकिन मैंने देवता के और वही हाइलाइट करे हैं, जो आपके SSC exam में पूछे जाते हैं केवल उनके बारे में, ठीक है? जैसे इंद्र देवता संबन रखते हैं, युद्र का नेता एवं वर्सा का देवता किसको बोलते हैं? इंद्र देवता को, आप आपको चार उप्शन देगा, इंद्र, अगनी, विश्णू, या फिर मरूत, तो आप याद रखेगा इंद्र को, तो ये आपको चारो के चारो, वान, टू, थ्री, फोर, फाइव, तो ये पांचो के पांचो आपको याद करने हैं, अभी तुरंत, वीडियो को पॉस और याद करिए, देखेए, इंद्र से सम्मंदिर बात कर ली हमने, देवता एवं मनुष्य के बीच, कौन मध्यस्ता का कारे करता है, हमने अभी पढ़ाता हम किसकी पूजा करते हैं, उस टैम पे अगनी देवता की पूजा करते हैं, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यह देखेए, यह था आपका मनुष्य एवं देवता के बीच, मध्यस्त की भूमी का निभाने वाले देवता के रूप में किसे जाना जाता है, अगनी की पूजा की जाती है, अगनी को जाना जाता है, तो यहाँ पे आपका अगनी अभी आपको किलियर हो गया होगा, ठीक अब हम बात करते हैं पूशन देवता मतलब पसुओं के देवता किसको बोलते थे पूशन देवता को और विस्व के संलक्षन इवं पालन करता कौन करते हैं विश्ण भगवान आगे आंधी तुफान का देवता किसको बोलते हैं ये बोलते हैं मरुत को तो ये पांचो के पा होना चाहिए अगे बुद्ध के जन्म के पूर्व च्छटी सताबदी ईसा पूर्व में भारत वर्थ सौल selber जन्मपदों में बटा हुआ था आपको याद अठना है सौले जन्मपद में पूरा भारतवर्स बटा हुआ था और इसकी जानकारी हमें कहां से मिलती है ये हमको जानकारी मिलती है बोध गरंथ जिसका नाम था अंगुतर निकाए यहां से इसके अध्यन करने के बाद में इस गरंथ के अध्यन करने के बाद में हमको पता चला कि हमारा भारतवर्स टोटल सॉले जनपदों में भी भाजित था आगे बात करते हैं जनपद के नाम क्या क्या जनपद है महा जनपद अंग, मगध, कासी, वत्स, वज्जी, कौसल, अवंती, मल, पंचाल, चेदी, कुरू, मदस्य, कंबोज, सुर्सेन, और असमक तथा गानधार तो ये सॉले की सॉले महा जनपद हैं आपसे एक्जाम में टोटल जनपद कितने हैं सॉले की सॉले आपसे नहीं पूछेगा आप सिक बस किवल ये पूछेगा कि महा जनपद अंग की राजधानी क्या थी कासी की राजधानी क्या थी अवंती की राजधानी क्या थी पंचाल की राजधानी क्या थी और सुर्सेन की राजधानी क्या थी गानधार की राजधानी क्या थी तो अब हम बात करते हैं अंग की राज़ानी थी चंपा, कासी की वारहणसी, अवंती की उज्जैन, इसको बहुते हैं महिस्मती, पांचाल की थी, अईच्छत्र और कंपिल लिये, सुर्सेन की राज़ानी थी मतुरा और गांधार की राज़ानी थी तक्षिला, ठीक है, देखिए महा जर्ब पर किसकी राज़ानी क्या थी, यह मैं आपको बता चुका हूँ अभी, इस वीडियो को पॉस्ट करिए, और राज़ानी नौट करिए, और अभी तुरंट इसको याद करिए, देखिए, आगे हम वीडियो में बढ़ते हैं, और वीडियो में बात करेंगे आपसे, जैन धरम के बारे में बात करी जाए, तो पर्थम तीर्द कर या फिस संस्थापक, दोनों का नाम एकी था, उनका नाम था रिशब देव, क्योंकि ये काफी इंपरनल पर्सनलिटी है, एक्जाम में के बर पूस्ता है, तो आप इसको इसको मत करिएगा, रिशब देव, आगे बात करते ये थे अस्विसेन के पुत्र, केवल फैक्ट पढ़िए, बाकी लाइनों में आपको ज्यादा घुसने के आवशक्ता नहीं है, आप पढ़ना चाहें, नौलिज के लिए पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, वीडियो को पास कर सकते हैं, अप्री नौलिज गेंद कर सकते हैं, बड़ एक्जाम की दरस्टी से आपको इतना पता होना ही होना चाहिए, एक्जाम देने जाओ तो कम से कम इतना आपको मालूम होना चाहिए कि 23 वे तीर्थकर कौन थे, 24 वे कौन थे, पहले कौन से थे, और ये पास्मनास किसके पुत्र थे, और बात करते हैं, 24 वे जातक कुल के सरदार थे और माता का नाम क्या था त्रिशला लिच्छिवी राजा चेटक की बहन थी ये और महावीर की पत्नी का नाम क्या था देकिए पत्नी का नाम कई बर पूस्ता एक्जाम में इसलिए मैंने इसको हालाइट करा पत्नी का नाम था ये शोदा और इनके कि मृत्तु के पश्चाद अपने बड़े भाई से आग्या दी उनके बड़े भाई का नाम था नंदी वर्दन ठीक है नंदी वर्दन से नोने आग्या लिये अनुमती लेकर कि वो सन्याज जीवन को नोने स्विकार कर लिया आगे बात करते हैं हम लोग की बारे वर्ज की कट प्द्ध और निर्ग्रंथ मतलब बंदनहीन कहलाई महावीर ने अपना पहला उद्ध में आपसे अपने सर्परथम उद्ध कौन सी भासा में दिया वह थी आपकी प्राकर्थ और इसको बोलते हैं अर्द मागदी आगे हम बात करते हैं देखिए जैन से सम्मधित के वर इतने ही फैक्ट आपको रीट करने हैं और महावी ने अपने सिस्तियों को 11 गर्धरों में विभाजित करा था आगे हम बात करते हैं कि देखो क्या हुआ कि लगभग 300 एसा पुर्व में मगद में 12 वर्षों का भीशन अकाल पड़ा जिसके बात क्या हुआ बद्र भायू अपने सिस्तियों सहीत करनाटक चले गए किन्तू कुश अनुआई इस्तुल बद्र के साथ मगद में ही रुख गए बद्र भायू के वापस लोटने पर मगद के साथू से उनका गहरा मद्वेद हो गया उनके विचार आपस में टकराए और उसके बाद में क्या हो गया पूरा को पूरा जैन मत दो भागों में डिवाइड हो गया स्वेतामबर और दिगामबर जिसको बोलते हैं दिगामबर भी बोल सकते हैं यह अपने सरीर पर किसी भी परकार का कोई भी कपड़ा नहीं पहनते हैं ठीक है यह आप याद रखेगा आगे हम बात करते हैं कि जैन धर्म के त्री रतन है कौन से सम्यक दर्सन सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण आपको option में तीनों ही देगा ठीक है और options B, C, D क्यों एक उसम कोई मानेता नहीं थी लेकिन जैन धर्म में आत्मा को मानेता दी गई थी जैन धर्म मानने वाले कुछ राजा थे जैसे उदाईन, बदराजा, चंद्रगुट मौरिया, कलिग नरेस, खारवेल और राश्टकूट राजा, अमोग वर्स और चंदे अभी हम बात करते हैं दे इसके जैन धर्म के तो इनका परतिक क्या था सांड तो आपसे एक्जाम में पूछता है कि सांड जैन धर्म के किस तीर्थकर्थ से संबंद रखता है सांड परतिक जैन धर्म के किस तीर्थकर्थ से संबंद रखता है आपको चार ओप्शन देगा रिशब देव, अजितना पार्सव और महावीर तो आपको राएटांस लगाना लिशवदेव ठीक है उसके बाद हम बात करते हैं डारेक्ट पार्स के बारे में ठीक है पार्सव नाद जिसे बोलते हैं यह थे 23 वे तीड़ कर और इनका जो परतिक चिन्द था वो था सर्प्साम फिर हम बात करते हैं मह काफी इरिया काफी स्क्राव हो जाएगा जो मैंने हालाइट कर आ है अगर आप इसको रीट कर सकते हैं सभी याद कर सकते हैं रिषब देप पहले, दूसरे, तीसरे, साथवे, सौलवे, किसवे, बाइसवे, तेईसवे, चौबिसवे ये सभी आप याद कर सकते हैं बहुत अच्छी बात है बड़ जो इंपरेंट थे वो मैंने हालेट कर दिये आगे हम बात करते हैं फिलाल कि खजुराहों में जैन मंदिर का निर्माड किसने कराया था ये कराया था चंदेल सास को द्वारा किया गया था आगे चैन तीर्टकर की जीवनी बद्र भायू द्वारा रचित कल्प शूत्र में है देखिए 72 वर्स की आयू में महाविर की मिट्टी हुई जिसको बोला गया निर्माड ठीक है और कब हुई थी कौन से वर्स में 468 इसापूर में उनकी डैथ हुई थी और भिहार राजिये के पावापूरी जिसको पावापूरी ब्रैकिट में राजगीर में हो गई थी उनकी डैथ कब हुई थी यह आप से पूछता है वर्स 468 याद रखिएगा 468 और आगे हम बात करते हैं अब हम पहुशते हैं बोध धर्म के बारे में ठीक है लाइट ऑफ एशिया का जोती पूँज किसको बोलते हैं आपको जैन धर्मुक से सम्मदित कुछ नाम देगा और आपको बोध धर्म से सम्मदित कुछ नाम देगा तो आपको याद अखना है गौतम बुद को जोती पूँज लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है इनका जनम कब हुआ था इनका जनम हुआ था 563 एसा पूर्व में कपिल वस्तु के लुंबनी नामक इस्थान पर इनके पिता जो थे वो थे सुदोधन ये कौन से थे साक्के अगण के मुख्या थे इनकी माता जो थी माया देवी की मिटती हुई इनके जनम के साथवे दिन ही हो गई थी जब इनका जनम हुआ था 563 में इनका जनम हुआ था साथवे दिन ही इनकी माता का दिहान थो गया था इनका लालन पालन इनकी सुतेली मा कौन थी परजापती गौतमी ने किया था इनके एक सुदेली माल थी जिसका नाम था पढ़जापती गौतमी इनके बच्पन का नाम था सिधार्थ और गौतम बुद्ध का विवाज सौले वर्स की अवस्था में हुआ था याद रखेगा कौन सी वर्स की अवस्था में हुआ था कुछ द्रिश्य कुछ सीन देखे तोटल उन्हें चार द्रिश्य देखे जो द्रिश्य उनके अंदर तक उनके मन को काफी भेद गए जैसे बुड़ा व्यक्ति एक बीमार व्यक्ति सव मतलब डैड बॉड़ी और एक सन्यासी इन्होंने इन चार चीलों के दर्सन करे उसके ब बोध धर्म में क्या कहा जाता है इसको कहते है महा भिनिश कर्मण महा भिनिश कर्मण का संबंद किस बात से है ये है आपका बोध धर्म से संबंद रखता है और 29 वर्स की अवस्था में जब उन्होंने ग्रहत याग करा महा भिनिश कर्मण का संबंद है ग्रहत याग से अलार कलाम से साख्ये दर्शंज की सिक्षा घर्ण की इनके गुरू कोन थे अलार कलाम सीर्थ चिख्षा है। सिधार्थ के पर्थम गुरु कौन थे तो आपको याद रखना है इनके पर्थम गुरु थे हलार कलाम आगे देखिए इन्हों इससे सिक्षा ग्रहन करी सिक्षा जब इनसे ग्रहन कर ली उसके बाद इनके दूसरे गुरू बने दूसरे गुरू का नाम क्या था रूद्र कराम पुत्थ रूद्र कराम पुत्थ ये नाम आप याद रखेगा आगी बात करते हैं देखिए बिना अन जल ग्रहन किये 6 वर्स की कठिन तपश्या के बाद 35 वर्स की आयू में बैसाद की पूर्णेमा की रात जिसको बोलते है निरंजना या फिर फालगू या फलगू नदी के किनारे ठीक है कौनसी नदी के किनारे आप इस नदी का नाम याद रखेगा नदी के नाम को स्किप मत करना इस नदी के किनारे फल्गु नदी के किनारे पीपल वरक्ष के नीचे इनोंने क्या करा सिध्धार्थ को ग्यान प्राप्थ हुआ सिध्धार्थ को कहां पे ग्यान प्राप्थ हुआ आप से एक्जामे पुछेगा तो आप याद रखेगा नदी का नाम क्या निरिंजना इसको बोते फल्गु नधी और कौन से पेड़ के नीचे पीपल वरक्ष के नीचे इनको ग्यान की प्राप्ति हुई ग्यान प्राप्ते के बाद सिधार्त बुद्ध के नाम से जाने लगे और वह इस्थान क्या कराया जहां पे इनको ने ग्यान की प्राप्ति करी उसको बोते हैं बोध गया आगे बुद्ध ने अपने उब्देश जन साधरन की भासा पाली में दिये थे बुद्ध ने अपने उब्देश कौन सी भासा में दिये थे अगर ये एक्जाम में पूछेगा आपसे तो आपको याद अखना है पाली भासा में देखे बुद्ध ने अपने उब्देश, कौशल, वहसाली, कौशामवी एवं अन्य राज्यों में दिये देखे बच्चो मैं फिला आपको कुछ एक्स्ट्रा इसलिए बता रहा हूं, कुछ फोर्स करके इसलिए पढ़ा रहा हूं, अगर मैं वन लाइन टू लाइन पढ़ूंगा ना, तो आप शायद बोर हो जाएंगा, आपको लगेगा कि आपको न्यूश चैनल सुन रहे हैं, द बच्चे डीफ एंड डाम होते हैं, जो देख नहीं सकते हैं, केवल सुन सकते हैं, वो वीडियो उनके लिए थी, अगर काफी बच्चो को वीडियो काफी पसंद आई, और काफी लोगों ने लाइक भी करा, अगर मैं उसके बात करूं कि उसके कितने व्यू आये, तो उसके मैं जो बात कर रहा हूं, मैं अगेन आपसे बोड़ रहा हूं कि ये सभी फैक्ट आपको पता होनी चाहिए, आप बोर मत होना, अगर आप इससे भी बोर होते हैं, किताब भी नहीं उठा सकते हैं, आपके बास जो की दूसरा आप्शन्स है पढ़ने का, वो अपनाएए और परसेंजीत तथा उद्यान, बुद्ध की जो डैस हुई थी, वो ही थी, 80 वर्स की अवस्था में, 483 इसा पुर्व में, कुशी नारा में, इनकी डैस वाली जो केस है, डैस की जो अवस्था थी, जो ये काल था, इसको बोलते हैं, महापरी निर्मान, इसको कहा जाता है, ठ आगे बात करते हैं, मलो ने, अतियंत सम्वान पूर्वक, बुद्ध का अंतियस्टी, मतलब बोलते हैं, अंतिम संस्कार, ठीक है, अंतिम संस्कार किस ने करा था, बुद्ध का, ये करा था, मलो ने, आगे हम बात करते हैं कि बोध धरम के बारे में हमें विसद ग्यान, पाली तिरी पिटक से प्राप्त होता है, बोध धरम का जो फैला हुआ जो ग्यान था, इसके प्राप्ती हमें कहां से हुए कि हाँ, इनका ग्यान इतना विख्यात था, इतना फैला हुआ था, पूरे वि ती, तरिश्णा को शेर हो जाने कि आवस्ता को ही बुध निर्वाण कहा है जब आपकी इच्छा सब खतम हो जाती है, मर जाती है तो उसको बोलते है निर्वाण विस्व दुखो विस्व जो है दुखों से भरा हुआ है ये कतन था ये कतन था बुद्ध का और इन्होंने कहां से लिया ये लिया था उपनिशेस से बात करते हैं थोड़ी सी और आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में कि बुद्ध के अनुआई दो भागों में डिवाइड थे एक थे भिखशुक एक थे उपाशक ठीक है उपाशक और भिखशुक बोध धर्म के परचार के लिए जिन्होंने सन्यास ग्रहन किया मतलब अपना ग्रहत त्याग कर दिया उन्हें आपको दोनों ही यादए है अब बात करते हैं कि देखिए बोध संग में सामिल होने के लिए कम से कम आयू कितनी होनी चीए 15 वर्स और बोध संग में परविष्टी होने को क्या कहते थे इसको कहते थे उप संपदा क्या कहते थे उप संपदा आप इसको याद रखेगा ठीक है बोध धरम के तिरी रतन है क्या बुद्ध, धम और संग अब बात करते हैं बोध सभाय क्या क्या हुई थी पहली बोध सभा किसने रची थी दूसरी, तीसरी और चौती सभा पर्थम बोध संगिती जो बनी थी जो सभा बुलाए गई थी वो बुलाई थी अजात सत्रुने, यह आप नाम याद रखेगा और इनका वर्स आप याद रखेगा देखें वर्स भी एक्जाम में पूछ लेता है और दितिये बोध संगिती जो हुई थी वो हुई थी 383 इसापूर में इस्थान था वैशाली और अध्यक्ष देश के सबाकामी और यह सासनकाल था काला सोक का देखें तीसरी और चौती काफी important है संगिती यह तीसरी और चौती दोना ही आपको याद रखनी है तीसरी करवाई थी अशोक ने अशोक के सासनकाल में हुई थी और चौती हुई थी कनिस के सासनकाल में कनिस कौन था कनिस था आपका अशोक का पुत्र और अशोक का हिर्द्या परिवर्तन हुआ था कलिंग के युद के बाद में और कलिंग कहां पर है यह है उडिसा में और यो युद्ध हुआ था वो किस के साथ में हुआ था खारवेल के साथ में उस तमें कलिंग के राज़ा कौन था खारवेल था दोनों के बीच में युद्ध हुआ अशोग जी था और युद्ध भूमी में जब लहु लुहान भूम में आगे कि चौथा बोध जो संगिती हुई थी वो इती कनिश के सासनकाल में देखिए चौथे बोध संगिती के बाद बोध धरम दो भागों में बढ़ गया डिवाइड हो गया बोध धरम कौन सी बोध संगिती के बाद दो भागों में डिवाइड हो गया ये था आपका च बुद्धों का सबसे पवित्र तोहर क्या था वैशाक पुर्णिमा है जिसे बुद्ध पुर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है इसका महत इसलिए है कि बुद्ध पुर्णिमा के ही दिन बुद्ध का जनम ग्यान की प्राप्ति और महापरी निर्वान की प्राप्ति हुई थी इसलिए बोलते हैं इसको बुद्ध पुर्णिमा अब बात करते हैं कि बुद्ध ने संसारी दुखों के संबंद में चार आरिय सत्यों का उपदेश दिया है यह है आपके दुख, दुख समुदाई, दुख निरोध, दुख निरोध, गामिनी और परतिपक गया ठीक है यह आपसे एक्जामें बहुत कम पूछता है आपसे पूछेगा कि क्या बुद्ध ने अस्टांगिक मार्गी की बात की यह अस्टांगिक मार्ग कौन से थे ठीक है यह आपसे पूछेगा कि अस्टांगिक मार्ग का परचलन या कि निरिमान किस ने करा तो अश्टांगिक मार्ग के संस्थापक कौन थे इस तरह से पूछ लेता है आपको चार आप्शन देगा आपको राइट आंसर याद अखना है बुद्ध ये कौन-कौन से थे ये थे सम्यक दरश्टी, सम्यक संकल्प, सम्यक वानी, कर्मान, आजीव, वयाम, इस्मरती एवं समाधी बुद्ध के अनुसार अश्टांगिक मार्गों के पालन करने के उपरांत मनुष्य के भवत्रिश्णा नश्ट हो जाती है और उसे निर्वान प्राप्त हो जाता है निर्वान बोध धरम का प्रमलक्ष था जिसका आर्थ है दीपक का बुझ जाना, अधार्थ जीवन मरन चक्र से मुक्त हो जाना ना ही तो किसी को मरने की जिंदा है, ना ही किसी को किसी बात की लालसा है उसको बोध निर्वान बुद्ध ने मध्यमार्ग का उफदेश दिया था देखे अनिश्वरवाद के संबन्द में बोध धर्म एवं जैन धर्म में समानता है कौन से वाद में बोध और जैन धर्म में दोनों के माने दर भी कुछ से में दोनों के विचार भी कुछ मिलते हैं ये है अनिस्वरवाद, आगे बात करते हैं देखिए, कि जाता कठाएं परदर्शित करती हैं कि बुद्धिस्द का अवतार मनुश्य रूप में ही हो सकता है, तथा पशो के रूप में भी, बुद्धि सिद्र के रूप में पुलर जर्मों की दीर कि शरंखला के अंतरगत बुद्ध ने साक्यमुनी के रूप में अपना अंतिम जनम प्राप्त किया किंदू उसके उपरांत मैत्रिय तथा अन्य अनाम बुद्ध अभी अवतरित होने से थे देखें सरवादिक बुद्ध मूर्तियों का निर्मार गांधार सेली के अंतरगत हुआ देखें सबसे जड़ा जो बुद्ध मूर्तिया का जो निर्मार हुआ था वो वा था गांधार सेली में लेकिन बात करें पर्थम मूर्ती संभफते जो बनी थी वो बनी थी मतुरा कला के अंतरगत बनी थी ठीक है आप याद रखेगा मतुरा कला के अंतरगत पहली मूर्ती बनी थी और उसके बाद जो मैक्सिमुम जो बुद्ध की मूर्ती बनी थी उसमें जो सैली का जो यूस करा गया था वो यृ। सैली थी गांधार सैली बच्चो आजक्ते इस वीडियो में बस यहं करा होगा और आपने शेगना हें कि अगर आपने शॉतिकह नहीं सब्सक्राइब नहीं चाहिए तो ईसको सब्सक्राइब करें और उसके बाजू में उसके साइड में आपको दिखाए देगा एक बैल आइकन उस बैल आइकन पर किलिक करना ना भूले और आपके जो भी फ्रेंड कमपटिशन के त्यारी कर रहा है उनकर इस वीडियो को शेयर करिए क्योंकि आज आज आप किसी की हैल्प करेंगे और आपके करह Kel help करें करें लेकिन वो किसी और की help करे예요 और यह एप करने का सिल्सला कभी बंद नहीं होना चाहिए और अगर यह वीडियो को पसंद आया हो तो फिरे लिसको like करिए अधर बार जाने से पहले मैं किवल से यह कहना चाहूं에서 Gebener से टुड़ी करिए एक aim एक goal एक set कर लेजिए कि 2017 तक मुझे किसने किसी कीमत पे selection लेना है और मैं चाहता हूं कि इस words इस year में मेरे पास बहुत सारे comments आए कि सर मेरा selection यहां पे हो गया है इसी के साथ मैं लेता हूं आपसे अलविदा मिलता हूं जल्दे एक नए वीडियो के साथ में बाइ बाइ टेक केर एंड आल दे बैस